नमस्कार, हम सभी जानते हैं कि भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान केंद्र ISRO कुछ ही दिनों में Chandrayaan-3 लॉन्च करने जा रहा है। इस Chandrayaan के लक्ष्य और उद्देश्य क्या है ये सभी भारतीयों को जानना चाहिए। इस Chandrayaan-3 के बारे में विशेष रिपोर्ट। जो लोग National Histric YouTube चैनल पर नए हैं, वे भारत में नए कार्यक्रमों के बारे में जानकारी जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करके जुड़ सकते हैं। Chandrayaan-3 या मूनक्राफ्ट उच्चारण भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन द्वारा नियोजित तीसरा चंद्र अन्वेषण मिशन है। इसमें Chandrayaan-2 के समान एक lander और एक rover शामिल होगा, लेकिन इसमें एक orbiter नहीं होगा। इसका propulsion module संचार रिले उपग्रह की तरह व्यवहार करेगा। प्रणोदन मॉड्यूल lander और rover configuration को तब तक ले जाएगा जब तक कि अंतरिक्ष यान 100 किलोमीटर चंद्र कक्षा में न हो जाए। Chandrayaan-3 पर विशेष रिपोर्ट। Chandrayaan-3 Chandrayaan-2 का अनुवर्ती मिशन है, जो चंद्र सतह पर सुरक्षित लैंडिंग और घूमने में शुरू से अंत तक क्षमता प्रदर्शित करता है। इसमें lander और rover configuration शामिल है। इसे S D S C Shah से एल वी एम तीन द्वारा लॉन्च किया जाएगा। Chandrayaan-3 में क्या है खास? रिपोर्टों के आधार पर ISRO ने Chandrayaan-3 mission के लिए तीन मुख्य उद्देश्य स्थापित किए हैं। इन उद्देश्यों में चंद्रमा पर सफलतापूर्वक सुरक्षित और सौम्य लैंडिंग हासिल करना, चंद्रमा की सतह पर घूमने की rover की क्षमता का प्रदर्शन करना और सीधे साइट पर वैज्ञानिक अवलोकन करना शामिल है। Chandrayaan-3 का प्रक्षेपण किसने किया? भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन सिबू त्रिपाठी द्वारा। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन 13 जुलाई 2023 को श्रीहरिकोटा के सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से चंद्रमा पर महत्वाकांक्षी Chandrayaan-3 mission लॉन्च करेगा। कहाँ उतरेगा Chandrayaan-3? भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन के अध्यक्ष एस सोमनाथ ने कहा है कि वे चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर सॉफ्ट लैंडिंग का प्रयास करेंगे। क्या Chandrayaan-3 सफल हुआ? Chandrayaan-3 lander ने यू आर में महत्वपूर्ण E M I E M C electromagnetic interference electromagnetic compatibility परीक्षण सफलतापूर्वक पूरा कर लिया है। बेंगलुरु में राव सैटेलाइट सेंटर। Chandrayaan-3 के बारे में कुछ पंक्तियां क्या हैं? Chandrayaan-3 या चंद्रयान या मूनक्राफ्ट उच्चारण भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन द्वारा एक नियोजित तीसरा चंद्र अन्वेषण मिशन है। इसमें Chandrayaan-2 के समान एक lander और एक rover होगा, लेकिन इसमें orbiter नहीं होगा। चंद्रयान मिशन संक्षेप में क्या है? चंद्रयान एक भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन का पहला चंद्र अंतरिक्ष जांच था और इसमें चंद्रमा पर पानी पाया गया था। इसने चंद्र कक्षा से अवरक्त, दृश्यमान और एक्स-रे प्रकाश में चंद्रमा का मानचित्रण किया और विभिन्न तत्वों, खनिजों और बर्फ की संभावना के लिए परावर्तित विकिरण का उपयोग किया। चंद्रयान का उद्देश्य क्या है? चंद्रयान एक पहला भारतीय गहन अंतरिक्ष मिशन चंद्रमा की परिक्रमा करने और सतह पर एक प्रभावकारक भेजने के लिए लॉन्च किया गया था। वैज्ञानिक लक्ष्यों में चंद्रमा के रासायनिक, खनिज विज्ञान और फोटोजियोलॉजिकल मानचित्रण का अध्ययन शामिल था।
Chandrayaan-2 और Chandrayaan-3 में क्या अंतर है? Chandrayaan-3 Chandrayaan-2 से किस प्रकार भिन्न है? दोनों मिशनों के बीच सबसे बड़ा अंतर यह है कि G S L V M के तीन रॉकेट पर क्या ले जाया जा रहा है। जहां Chandrayaan-2 में विक्रम lander, प्रज्ञान rover और एक orbiter शामिल है, वहीं Chandrayaan-3 सिर्फ एक lander और एक rover के साथ लॉन्च होगा। क्या Chandrayaan-3 तैयार है? ISRO प्रमुख एस सोमनाथ ने कहा कि चंद्रमा पर Chandrayaan-3 mission प्रक्षेपण के लिए तैयार है और प्रक्षेपण 12 से 19 जुलाई के बीच होगा। भारत का पहला चंद्रयान कौन सा है? चंद्रयान एक। चंद्रमा पर भारत का पहला मिशन चंद्रयान एक 22 अक्टूबर 2008 को S D S C शार श्रीहरिकोटा से सफलतापूर्वक लॉन्च किया गया था। अंतरिक्ष यान चंद्रमा की रासायनिक, खनिज विज्ञान और फोटो भूगर्भिक मानचित्रण के लिए चंद्रमा की सतह से 100 किलोमीटर की ऊंचाई पर चंद्रमा के चारों ओर परिक्रमा कर रहा था। Chandrayaan-3 lander rover का नाम क्या है? प्रज्ञान। इसका मतलब है Chandrayaan-3 lander का नाम विक्रम, भारतीय अंतरिक्ष कार्यक्रम के जनक विक्रम साराभाई के नाम पर, और rover का नाम प्रज्ञान होगा। Chandrayaan-3 mission के लक्ष्य क्या हैं? Chandrayaan-3 mission का प्राथमिक उद्देश्य चंद्रमा की सतह पर सॉफ्ट लैंडिंग प्रदर्शित करना है। अब तक केवल तीन देश ही चंद्रमा पर सॉफ्ट लैंडिंग करने में सफल रहे हैं, तत्कालीन सोवियत संघ, संयुक्त राज्य अमेरिका और चीन। भारतीय रुपयों में Chandrayaan-3 का बजट कितना था? 600 करोड़ रुपए की लागत वाला Chandrayaan-3 mission ISRO का अब तक का सबसे कठिन मिशन है। Chandrayaan-3 यूपीएससी का उद्देश्य क्या था? Chandrayaan-3 rover और lander के साथ बाहरी अंतरिक्ष में अपनी उड़ान भरेगा। इसमें Chandrayaan-2 जैसा कोई orbiter शामिल नहीं होगा। भारत का लक्ष्य चंद्रमा की सतह की जांच करना है, खासकर उन क्षेत्रों की जांच करना जहां कुछ अरब वर्षों से सूर्य की रोशनी नहीं पहुंच रही है। Chandrayaan-3 को कौन सा रॉकेट लॉन्च करेगा? प्रक्षेपण यान मार्क तीन। Chandrayaan-3 को launch vehicle mark three L V M three पर लॉन्च किया जाएगा, जिसे पहले geosynchronous satellite launch vehicle mark three G S L V mark three rocket के रूप में श्रीहरिकोटा के सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से लॉन्च किया जाएगा। Propulsion module lander और rover configuration को 100 किलोमीटर चंद्र कक्षा तक ले जाएगा। जून 2023 में Chandrayaan-3 का प्रक्षेपण कौन करेगा? Chandrayaan-3 में एक lander, एक rover और एक propulsion मॉडल होगा। rover को lander के अंदर रखा गया है। Chandrayaan-3 भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन ISRO का एक आगामी मिशन है। आज के लिए इतना ही। जल्द ही फिर आऊंगा कुछ नई जानकारी के साथ। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक और सब्सक्राइब करना न भूलें।